हलो गाइज वेलकम बैक ओन हो मा एजुकेशनल हब लास लेक्चर के अंदर हमने एक तो कोर्स स्ट्रक्चर को समझाता कि यह यूनिट नमर जो थ्री स्टार्ट किया है उसके अंदर हमारा दो चैप्टर एक थर्मल वाला एक है उश्मे वाला और दूसरा है इलेक्ट्रिक वा दोनों के बारे में बात करेंगे और हम लोग पहले चाप्टिरिस साथ के हैं वह है ठरיך थर्मल परोपरटीज वाला थर्मल परपरेंटीज के अंदर हमने पहला जो टौपिक है वह एक ही वन डाय मेंस्ट लेटीस मालो एक वीमी टीस है एक वीमी जालक है उसमें जो कम्पन होता है या किस तरीके से कंपन होगा उसके बारे में हम लोग बात करने वादे हैं अब देखना है कि हम ने ठोड़ा सा कुछ लिखाथा बारे में और हमने बोला था कि normally क्या हूता जी जिरो केलवीन अगर टेमप्रेचर है मेटेरियल का तो उस टाइम पर क्या होता है उनके जो पार्टिकल्स होते हैं वह अपनी जिगह पर स्टेशनरी रहते हैं लेकिन टेमप्रेचर थोड़ा भी बढ़ता है तो वह क्या करते हैं मॉमेंट करने लग जाते हैं मतलब वह हिलने अब यह अलग तरीके से हो सकती है कि जैसे ऐसा हो सकता है कि यह पार्टिकल जब इदर आ रहा तब यह इतर जा रहा तब यह इदर जा रहा मतलब ऐसा है मतलब पास में आ रहे दूर जा रहे पास में आ रहे दूर जा रहे इसके अंदर देखो एक तरब जा रहे सासा सासा और इसमें ओपोजिट डिरेक्शन में चलते हैं तो अलग-अलग तरीके से चल सकते हैं इन अलग-अलग तरीकों को बोलते हैं विदा हैं कि इस तरीक यह करते हैं variables में कोई ना कोई variable तो होगा इसमें कोई चराशी होगी तो अगर एक variable पर depend करते हैं एक variable पर depend करता है तो हम उसको बोलते हैं normal mode सामाने विदा आप simply ऐसे समझ लो इसका और भी meaning होता है लेकिन आपके लिवल पर इतना ही ना फैलिए ठीक है तो यह जो भी इसका motion होगा उसको हम लोग बोलेंगे सामाने विदा क्या बोलेंगे सामाने विदा अब चलो हमने कुछ information तो लिख ली अब आगे और बात करते हैं अब आगे मैं यह बात करूंगा कि जैसे क्या होता है यहां से एक जगे से energy मिलना स्टार्ट होई तो दूसरी जिगह पर पहुंची तो वह दूसरी जिगह पर पहुंची तो एक तरीके से हम बोलेंगे कि वह वेव बनके गई एक तरीके से अब आपके दिमाग में यह इमेजनेशन नहीं हो पाता है कि सोलिड मेटेरियल में वेव कैसे जाएगी हम लोग पढ़ेंगे तो कि किस तरीके से जाएगी क्या होगा किस तरीके से उसका अगर वेव है तो उसका कुछ लेमडा भी होगा उसका कुछ फ्रिक्वेंसी भी एनर्जीर हो आपके से लिगाट करना है ठीक है तो नृप तरेंग के इनर्जी से दूसरी जिगा पर जाएगी ठीक है होगा है उसका कुछ औमेगा होगा और उसका कुछ के होगा इन दोनों के बीच मे जो रिलेशन होता है उसको हुम लोग परिक्षयपण संबंद बोलते तो आप इसके अंदर कुछ information दो लिख लह इती न पहले कुछ लाएन लिखी थी अब हम लोग परिक्षपन संब्सक्रीशन लिखेंगे इसमें परिक्षपन संब्सक्षा इसी टोपीक के अंदर यह चल्ए रहा है पर इक से पर समन लिखो, लिखो, ठोस पदार्थ में, ठोस पदार्थ में, ठोस पदार्थ में, उर्जा एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर, तोष्पदार्थ में उर्जा एक स्थांच से दूसरे स्थांच पर जालक बिंदूं के कम्पन के कारण पहुंसती है कम्पन करने के तरीके को कम्पन करने के तरीके को कमपन करने के तरीके को हम कमपन विधा कहते हैं कमपन के कारण कमपन के कारण कमपन के कारण हम तरंगों से संबंदित मान सकते हैं अर्थार्थ अर्थार्थ उर्जा ठोसों में तरंगों के रूप में प्रवाइत होती हैं अर्थार्थ उर्जा ठोसों में प्रत्यास्त तरंगों के रूप में प्रवाइत होती हैं प्रत्यास्त तरंगों के रूप में प्रवाइत होती हैं इन तरंगों के कोणिये वेग ओमेगा तता तरंग संचन नियतां के के मद्दे संबंद को परिक्षेपन संबंद कहते हैं ठीक है यह जो मैंने लिख वाया है ना कि इन तरंगों के यहां से उसको इन वर्टेट को में बंद कर ले ना जहां पर डेपिनिशन पूरी खतम हुई है और उसको अंडरलाइन भी कर ले ना को इसको अटरलाइन करना और तोड़ा इनवर्टेट को में ढाल जिया करो ताकि वह फोकस रहे उस पर कि यहां पर कुछ इंपोर्टेंट है ठीक है यह हो between angular velocity omega, the relation between angular velocity omega and wave propagation and wave propagation constant k, the relation between angular velocity omega and wave propagation vector wave propagation constant k is known as dispersion relation is known as dispersion relation is known as dispersion relation तो हमने ये बोला कि solid material में energy एक जगे से दूसरी जगे पर चाहेगी तो vibrations होंगे vibrations की वज़े से जा रही है और vibration को हम लोग directly wave से connected मान सकते हैं कि vibration होते हैं तभी wave generate होती है एक तरीके से तो वेव जा रही है वेव के थूप लोर है और वो वेव जो है जो तरंग है उसका जो ओमेग वेलोसिटी है वो अब होगा गणीती विसलेशन mathematical analysis यह है इंगे कोग mathematical analysis mathematical analysis mathematical analysis करेंगे इसमें हम लोग mathematics develop करेंगे इसमें हम लोग क्या मानेंगे इसमें है कि जैसे solid material है उसके जालग बिंदु है यह है ना एक विए में X दीसा में बाल लेते हैं X डारेक्शन में कि कोई X दीसा में है और उसमें जो जालग बिंदु है इसको मैं इसे नाम दे बिता हूं जैसे यह यह इनके बीच के डिस्टेंस है वो ए है मालो कहीं पर भी सारे जो पॉइंट से इनके बीच का डिस्टेंस जो है एक की टाइप के मैटेरियल एक टाइप के पार्टिकल एक एक मोनो एटमिक है न एक परमानु भी तो सबका दुर्वयमान जो है वह भी मास भी क्या है यह करें नौर्मल टेमपरेचर पर तो यह अपनी पोजीशन पर रहते हैं लोर्मल पार्टिकल ने लगा पार्टिकल से ऐसे करने लगए पर्टिकूलर टाइन-क अगर मैं बात करूँ भी इतना किशावा है ये यू एन किसका हुआ है ये ये मालों किशावा है Unterstützung बरी इसके वह है तो इस्पृिंग होना ये किसक जाएगे विस्प्रिंग के लंबाई में चैन्जब और इस्पृण की लंबाई में चींज़ वह लगता है हुक्स लोगता है और उसके इसाफ से फॉर्स लगेगा वह होता है माइनस के एक्स अगर मैं केवल मोड की बात करूं तो यह के बराबर फॉर्स लगेगा कि एक्स मतलब कितना कि हम लोग पॉइंट्स को एन एन प्लस वान इस तरीके से लिख रहे हैं इनका डिस्प्लेस्मेंट जो है यह है इनका चालक निये तांग लेटिस को अजरे ए है यह बागी कि तरा चीज है तो लिखो इडाइग्राम में चापना है तो पहले आप में जो लिखवाने वालों वो दो तीन लाइन लिख लो और फिर इडाइग्राम चापना तो लिखो माना एकविमिये जालक के जालक बिंदु एकस दिसा में व्यवस्तित है इन जालक बिंदुओं को इन जालक बिंदुओं को यह जो लिखा में प्रकार से इन जालक बिंदों को इस प्रकार से इस प्रकार से लिखा जाता है लिखा जाता है जालक का जालक नियतांग ए है जीरो केलविन ताप पर सभीकन अपनी माध्य इस्तिती में रहते हैं परंतु परंतु अशुन्य ताप पर जालक बिंदों का विस्तापन जालक बिंदुओं का विस्तापन, क्रमश है जालक बिंदुओं का विस्तापन, क्रमश है UN, UN प्लस 1, इस तरीक से लिख सागते हो UN-2, यह बराबर में मतल़ लिखने हैं, नीचे लिखाई है UN-1, UN, UN-1, UN-2, UN-2, इस तरीके से रहेगा, विस्ता आपन क्रमशे है, होगा, यह लिखके लिखना होगा, ठीक है, clear है, इंग्लिस में दिखो, let one-dimensional lattice points are distributed in x direction, are distributed in x direction, are distributed in x direction, in x direction, the points are denoted as, the points are denoted as, the points are denoted as, usually low, dot dot dot, n-2, n-1, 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 n-2, dot dot, points are denoted by edge, this one, at 0 Kelvin temperature, at 0 Kelvin, 0 Kelvin temperature को absolute 0 temperature भी बोलते हैं, absolute 0 भी, absolute 0 को इन भी बोलते हैं, निर्बेक से सुनने ताप हैं, न, at absolute 0 temperature, the particles remains on the, at 0, at absolute 0 temperature, particles remains on their mean positions, on all particles, will displaced, will displace, will be displaced, will be displaced by, this one, will be displaced by, this one, ये displacement होगे इनके, will be displaced with this one या by this one है सलिकरो, ठीक है, ये displacement हो जाएगा, अब समझना बात को, अब ऐसा है, कि हम लोगों को, ये diagram चाप लेना भी या, हम लोगों को ये समझ में आगे हैं कि particles इस तरीके से हैं, हम लोग एक line की बात कर लेते हैं, और इसमें calculation purpose से ऐसे माना गया, simple तरीके से, कि आप calculation कर रहे हो, तो आप ऐसे समझों कि एक particle पर जो force लगने वाला है, वो इस particle पर जैसे force के बात कर रहे हो, तो इसके पीछे वाले और इसके आगे वाले, इनकी बज़े से लगेगा, और particles की बज़े से नहीं लगेगा, वैसे लगता है practically, लेकिन calculation के लिए easy करने के लिए, हम लोग यह मानते हैं कि एक particle पर इस pass वाले जो particles हैं, आगे पीछे वाले, इनकी बज़े से force लगेगा, बाकियों की बज़े से नहीं लगेगा, practically तो लगता है, लेकिन theoretically हम लोग calculation को simple करने के लिए, अभी यह समाना है, तो एक नहीं लोग लिखलो, फिर calculation स्टार्ट होगा, तो लिखो, एन वे कण पर लगने वाला प्रत्यास्त बल एन वे कण पर लगने वाला प्रत्यास्त बल, एन प्लस वन वे, एवां एन मैनस वन वे कण के कारण होगा, एन प्लस वन वे, जालिक बिन्दू या कण के कारण होगा, जाले काणीन के खारण होगा English में लिको The force The elastic force The elastic force on nth particle The elastic force on nth Latish point here nth particle Will be only due to Will be only due to n plus n plus 1th एंड एंड माइनस वन पार्टिकल है इस पर फोर्च होगा इसके आगे वाले इसके पीछे वाले के लिए होगा अब देखो समझो इसका केलकुलेशन करते हैं हम लोग कि डाइग्राम चापी लिए अब देखना इसको तो जैसे मालों एंड में कंपरबल है एंड में कंपरबल फोर्च ओन एंड पार्टिकल ओन एंड पार्टिकल पार्टिकल के ज़ो फोर्च होगा एंड लिख देता हूं इसको इस पर उप्र फोर्च होगा 2 की वाज़े से होगा एंड एन प्लस वनवे पार्टिकल की वाज़े से seven एन माइनस वननट पार्टिकल कि इतना समझाए chínhा है चलो अब मेरी बात समझ़ने है नहां से एक एक स्प्रिंग को थोड़ा थोड़ा